व्यूअर्स, आप सभी का परीक्षा टाइम में स्वागत है। आज हम फिर एक नई थ्योरी के साथ आए हैं। हमारी थ्योरी का नाम है David Elkind theory of adolescent egocentrism. जो ये हमारे जो साइकोलॉजिस्ट हैं david elkind, इन्होंने जो है अपनी थ्योरी के अंदर कुछ वो बताए हैं एडोलेसेंस की ego centricism की। भाई जो हमारी एज होती है एडोलेसेंस, उसमें जो कैरेक्टरिस्टिक्स देखी जाती है हमारे एडोलेसेंस के अंदर, तो आज हम वही करने वाले हैं। तो David elkind ego centricism theory, इनका यह कहना था कि जो किशोर अवस्था वाले बच्चे अपनी चीज़ों को अपने अकॉर्डिंग एनालाइज करते हैं। मतलब इनका कहना ये था कि जो भाई किशोर होते हैं ना, वो चीज़ों को अपने ही अकॉर्डिंग एनालाइज करते हैं, उनको समझते हैं। इस इनमें अहम होता है वह, मतलब अहम मतलब ego centricism, कि भाई बस अपने से मतलब, वह अपने आप को खास समझते हैं, ठीक है। अब उन्होंने बेसिकली इस थ्योरी के अंदर इन्होंने तीन CONCEPT बताए हैं और सिक्स कैरेक्टरिस्टिक्स बताई हैं। अब हम david elkind की जो थ्योरी है उसके CONCEPT देखेंगे सबसे पहले। तो इन्होंने कितने CONCEPT बताए हैं? तीन CONCEPT बताए हैं। पहला CONCEPT है हमारा ego cent sorry imaginary audience, ठीक है। अब imaginary audience को आप इंग्लिश में क्या बोलेंगे? काल्पनिक दर्शक, ठीक है। अब imaginary audience में क्या है, उन्होंने ये बोला कि भाई जो किशोर होते हैं ना, इस अपनी अवस्था के अंदर आ, ये मानते हैं कि भाई सभी मुझे देख रहे हैं। मतलब कि आ, जो एक किशोर होता है वो कहीं पर भी जाता है या वो स्कूल जा रहा है तो उसको ऐसे लगता है आ, कि ना सभी मेरे को देख रहे हैं, उस मतलब ऐसा उसको जो है अपने अंदर ही लगता है कि भाई सब मेरे को ना नोटिस करते हैं। यदि मैं कुछ, जैसे कि आपने देखा होगा कि जो किशोर होते हैं वो ज़्यादा तैयार होना पसंद करते हैं। वो ये बोलते हैं, वो कभी भी ना ऐसा सोचते हैं कि भाई मैं ना कपड़े रिपीट नहीं करूँगा। तो वो ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि उनको ये लगता है कि भाई सब कि ना मेरे को नोटिस किया जा रहा है और फिर यदि मैंने रिपीटेशन करी ना तो फिर मेरी बेइज्जती हो जाएगी। तो इस तरीके से imaginary audience, किशोरों को यह लगता है कि सब उन्हें ही देख रहे हैं, सब उन्हीं के बारे में सोच रहे हैं। तो ये क्या है, एक तरीके की imaginary audience होती है उनके दिमाग के अंदर। फिर सेकंड जो है उन्होंने CONCEPT दिया individual feebel का, जिसको बोलते हैं व्यक्तिगत मिथ। अब इसमें क्या है कि भाई वो कुछ कुछ भी काम करेंगे ना, उनको ये लगेगा कि भाई ये काम तो बस मैंने ही किया है, ऐसा काम तो कोई कर ही नहीं सकता। मतलब कि ऐसे ही उनको जो है उनकी थिंकिंग होती है कि भाई म-, मैंने जो मैंने किया है ना आज तक किसी ने किया ही नहीं, मैं तो सबसे अलग हूँ, मैं, मेरे जैसा तो ये चीज़ कोई कर ही नहीं सकता। मतलब जब हमें खुद से, अ, वहम होता है मैं जो कर रहा हूँ यूनिक कर रहा हूँ, मेरा जैसा, मेरे जैसा, अ, किसी ने भी, अ, किया नहीं होगा ऐसा कोई कार्य, ठीक है। फिर थर्ड हमारा जो है CONCEPT के अंदर जो थर्ड CONCEPT है वो उन्होंने दिया INVINCIBILITY FEEBEL का, जिसको बोलते हैं अटल मिथ, और ये सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है। इसमें क्या होता है, जो आपने देखे होंगे कि भाई वो बच्चे नहीं होते, वो, अ, तेज़ बाइक वगैरह चलाते हैं, उनको बोला भी जाता है कि भाई तुमको चोट लग जाएगी, लेकिन वो क्या करते हैं, नहीं, उनको जो है अपना वही स्पीड में अपनी हवाबाजियों में रहना है, ये सारे हरकतें करना, मतलब उनको यूँ लगता है कि भाई मैं, मेरे को तो कुछ होगा ही नहीं, मैं तो एक्सपर्ट हूँ इस चीज़ में, मेरे, मेरे साथ तो कुछ होगा ही नहीं, मैं तो पूरी स्पीड में, मैं तो सौ की स्पीड में भी भगा लूँ, मेरे को तब भी कुछ नहीं होगा, अ, मेरा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता। ये जो सोच होती है ये अटल मिथ होती है, INVINCIBILITY FEEBEL होता है, बहुत बड़े वाला वहम होता है। इसमें मैं तो खतरों का खिलाड़ी हूँ ऐसी सोच जिनकी होती है, मैं गिर जाऊँ तो मुझे कभी भी मतलब कुछ भी नहीं होगा, ऐसे, ऐसी जो, अ, थिंकिंग होती है, मतलब कि मौत मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती, <laughs> जो इस टाइप के एडोलसेंस होते हैं तो उनके अंदर क्या होता है, INVINCIBILITY FEEBEL होता है, ठीक है। अब ये तो थे इनके डेविड के, इन्होंने अपनी थ्योरी के अंदर जो है ये तीन CONCEPT दिए। अब उन्होंने जो है सिक्स कैरेक्टरिस्टिक्स भी बताई एडोलसेंस की स्टेज के अंदर कि भाई ये सिक्स कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं। तो पहली विशेषता क्या है, IDEALISM V/S CRITICISM। इसमें क्या होता है कि किशोर कभी तो किसी को अपना आदर्श बना लेते हैं, लेंगे और फिर वह उनका क्रिटिसाइ-, क्रिटिसिज्म करते हैं। मतलब कि, अ, जैसे एडोलसेंस की उम्र में, किशोर अवस्था के अंदर क्या होता है कि भाई हर किसी बच्चे का, हर किसी एडोलसेंट का उस उम्र में कोई ना कोई एक, अ, रोल मॉडल होता है या फिर एक आइडियल होता है जिसको वो देख के उसकी तरह बनने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब जब वह उनकी तरह नहीं बन पाते हैं या फिर जिस फील्ड में वो एक्सपर्ट होते हैं, अ, जो उनका, अ, रोल मॉडल है, तो वो उसी फील्ड में जाने की कोशिश करेंगे। अब यदि वो उस फील्ड में जो है खुद जो है एक कामयाब नहीं हो पाते या उनके जैसा नहीं बन पाते हैं, तो वो क्या करेंगे, उनको क्रिटिसाइज करना शुरू कर देंगे। तो ये पहली कैरेक्टरिस्टिक्स हुई IDEALISM V/S CRITICISM की, ठीक है। क्या किशोर कभी तो किसी को अपना आदर्श बना लेंगे और फिर वह उसको मतलब कुछ टाइम बाद जब वो उनकी तरह नहीं बन पाते हैं तो वो उनको क्या करेंगे, वो उनको क्रिटिसाइज़ करना शुरू कर देंगे। भाई ये तो जैसे कि हम देख सकते हैं, मैं एग्जांपल दूंगी, जैसे हमारे प्लेयर्स होते हैं। अब हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं, यदि हंड्रेड प्लेयर बनने के लिए तैयार हैं तो उनमें से एक, उन सौ बच्चों में से एक या दो ही जो है फेमस होते हैं या फिर एक बड़े अच्छे लेवल पर प्लेयर बन पाते हैं। तो अब जो वो रह गए नाइन्टी नाइन परसेंट या नाइन्टी एट परसेंट जो बच्चे रह गए जो नहीं बन पाए, तो वो उनको, जो जिसको देखकर वो बनने की कोशिश, उन्होंने जो एक कोशिश की थी बनने की उनकी तरह, अब वो उसको क्या करेंगे, जब वो नहीं बन पाए तो वो उसको क्रिटिसाइज ही तो करेंगे। तो ये होता है आलोचनात्मक वर्सेस आदर्शवाद कि भाई, अ, कब जल्दी ही वो उनको आ, अपना रोल मॉडल बना लेते हैं और फिर जल्दी ही उनको क्रिटिसाइज करने लग जाते हैं, ठीक है। सेकंड, अ, जो, अ, विशेषता है वो है आर्ग्यूमेंटिवनेस, तर्क और वितर्क की। अब क्या है इसके अंदर, किशोर अपने आप को बहुत बड़ा समझने लगते हैं, बड़ों के बीच में बातों को भा-, मतलब बातों में भाग लेते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या है कि भाई वो अपने आप को बड़े समझना शुरू कर देते हैं। देखो, एक तो ये जो एज है एडोलेसेंस की, वो है ही ऐसी कि जिसमें उनको ये नहीं पता होता, वो थोड़े से कंफ्यूज होते हैं, उनको इतना ही पता होता कि भाई वो, अ, चाइल्डहुड चाइल्ड हैं या फिर एक एडल्ट हो चुके हैं, वो एक बीच की स्टेज है, इसलिए वो पहले ही कंफ्यूज रहते हैं। तो वो आर्ग्यूमेंटिवनेस वाली स्टेज पर, अ, उनके अंदर जो है विशेषता देखी जाती है कि भाई वो जो है, अ, सीरियस डिस्कशन में भी जो है अपनी राय या फिर उनको जो है अपनी, अ, थॉट्स को प्रकट करने की जो है इच्छा जागरूक होती है कि मैं बताऊंगा, ये ऐसे करो, ऐसे करो, वैसे करो। तो आर्ग्यूमेंटिवनेस, तर्क वितर्क वाली जो है इनके अंदर विशेषता देखी जाती है। फिर उसके बाद थर्ड जो है कैरेक्टरिस्टिक्स आती है इंडिसीजननेस। इसमें क्या है, अनिर्णयता, कि भाई अब जो किशोर होते हैं उनको डिसीजन लेने में ना कॉन्फ्लिक्ट पैदा होते हैं, द्वंद्व पैदा होते हैं, उनको यही नहीं पता होता कि जो मैं डिसीजन ले रहा हूँ वो सही है या गलत है, लेकिन वो मतलब कंफ्यूजन के अंदर रहते हैं। तो इंडिसीजननेस उनके अंदर जो है एक कैरेक्टरिस्टिक्स देखी गई है कि भाई किशोरों को डिसीजन लेने में कॉन्फ्लिक्ट होता है, वह अपने डिसीजन को सही ढंग से नहीं ले पाते हैं, मतलब उनके बीच में द्वंद्व होता है कि भाई उन्होंने जो डिसीजन लिया वो ठीक है या गलत है, जो भी है, ठीक है।
Then fourth आता है HYPOCRACY, जिसको बोलते हैं हिंदी में दिखावा। किशोर इस समय बहुत दिखावा करते हैं कि भाई मतलब, अ, अपन एक तो वो अपना, अ, जो ओरा होता है, जो सर्कल होता है उनका पीयर ग्रुप वाला, वो चूज़ ही ऐसा करते हैं कि भाई वो अपने आप को और अच्छा दिखा सकें। अब कुछ सिचुएशंस में ऐसे होते हैं कि भाई बच्चे की कंडीशन वैसी नहीं होती जैसा वो शो ऑफ करते हैं, मतलब इस एडोलेसेंस उम्र में वो ज़्यादा से ज़्यादा शो ऑफ करना पसंद करते हैं कि भाई सब मैं, मैं ज़्यादा शो ऑफ, मतलब कि मैं अच्छा बनूं या फिर सभी मुझे मतलब पसंद करें, इ-, इस टाइप की HYPOCRACY, दिखावा करना जो है उनको अच्छा लगता है। फिर हमारी जो नेक्स्ट, अ, कैरेक्टरिस्टिक्स आती है वो है सेल्फ कॉन्शियसनेस की, आत्म चेतना, कि भाई वो अपने आप को इतना सेल्फ ऑब्सेस्ड होते हैं, मतलब एक तरीके से कि भाई वो कहीं बाहर भी जा रहे हैं ना तो दस बार यूँ पूछेंगे या दस आदमियों से ये पूछेंगे, अच्छा मैं कैसे लग रही हूँ, मैं ठीक लग रही हूँ, ये लग रही हूँ, फलाना ढिकड़ा, मतलब कि सेल्फ कॉन्शियस, अपने आप से ही ऑब्सेस्ड होते हैं बिल्कुल अपने, अ, इनमें बहुत ज़्यादा सेल्फ कॉन्शियसनेस होती है। वह घर से बाहर निकलते समय दस बार, अ, शीशे में देखते हैं या फिर अलग-अलग पीपल्स की राय लेते हैं। बेसिकली ये मेरे साथ होता है, सेल्फ कॉन्शियसनेस मेरे में अंदर है, क्योंकि मैं जब भी बाहर जाने के लिए तैयार होती हूँ तो मैं सबसे पूछती हूँ, ठीक है। फिर हमारा आता है SPECIALNESS, ठीक है। सिक्स्थ कैरेक्टरिस्टिक है हमारी SPECIALNESS, जिसको बोलते हैं विशिष्टता या फिर अभेदन, ठीक है, अभेदन। इसमें क्या होता है कि मुझे कुछ नहीं होगा, मैं सीमेंट का बना हुआ हूँ, <laughs> मुझे हेलमेट की क्या ज़रूरत होती है। ये उससे रिलेटेड है हमारी जो वो थर्ड CONCEPT पढ़ा था ना हमने फैबल वाला, उसमें उसी उसमें भी हमारा यही है कि भाई मेरा कोई बिगाड़ नहीं सकता ये वगैरह, वही इसके अंदर है SPECIALNESS, अपने आप को स्पेशल समझना, ठीक है, अपने आप को तो बिल्कुल खपीटर टाइप समझते हैं। ये हमारी जो है यहाँ पर कंप्लीट हो जाती है। और हमने जो है हमारी प्रीमेक थ्योरी है david elkind की, ये कंप्लीट कर ली है। सॉरी, प्रीमेक थ्योरी नहीं है, ego centricism theory. प्रीमेक थ्योरी हम नेक्स्ट अपनी क्लास में कंटिन्यू करेंगे। और फिर उसके बाद दो चार, दो, हाँ, दो या तीन टॉपिक रह जाएँगे, वो भी मैं आपको करवा दूंगी, और वो छोटे-छोटे हैं इसलिए। यदि आपको वीडियोस अच्छी लग रही है तो please like and subscribe my channel, और यदि कोई भी प्रॉब्लम हो तो प्लीज़ आप कमेंट कर सकते हैं। And thank you for watching.